Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे।
वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे class 12th physics के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट numericals जो आपके बोर्ड एग्जाम में 100% गारंटी की ज़रूर आएंगे। और यहाँ पे अगर आपको numerical solve करने नहीं आता तो यहाँ पे हम आपको कुछ tric और टिप्स बताएंगे जिसको आप फॉलो करके numerical को आसानी से मात्र एक मिनट में solve कर सकते हैं और उस तरीके से solve करने पे आपको बोर्ड एग्जाम में पूरे नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा। और हाँ, अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है कुछ इंपॉर्टेंट numericals जो आपके बोर्ड एग्जाम में 100% गारंटी की पक्का आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको numerical solve करने के tric भी बताएंगे। तो यहाँ पे जो फर्स्ट numerical physics का जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है उस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए जो जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीग्राम द्रव्यमान की एक तेल की बूंद जिस पर तीन इलेक्ट्रॉनिक आवेश हैं को संतुलित कर सके, ठीक है। इसको क्या कर सके, तीन इलेक्ट्रॉनिक आवेश को संतुलित कर सके। ये रहा numerical. अब इसको देखिए solve कैसे करेंगे tric से, अब यहाँ पे हम ये बताएंगे। तो इसी तरह के numerical आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब इसको solve कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो numerical solve करने का तरीका होता है उसको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आप लिखिए सबसे पहले प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार फिर उसके बाद यहाँ पे दिया है, फिर उसके बाद देखिए अब यहाँ पे जो भी मान दिया हुआ है आपको चिन्ह सहित सबसे पहले मान रख लेना है। इससे ये बेनिफिट होता है कि अगर आपको फार्मूला नहीं याद है तो आपको फार्मूला आपके माइंड में वो अपने आप आ जाता है, आप अगर इस मान को रख देंगे तब। तो यहाँ पे देखिए अब सभी मान को जो भी दिया है उसको हम चिन्ह सहित रख देते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीग्राम द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान की एक तेल की बूंद। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले द्रव्यमान को किससे शो करते हैं, तो एम से, ठीक है। एम बराबर कितना दिया हुआ है, जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीग्राम, ठीक है। यहाँ पे ये मिलीग्राम दिया हुआ है। और भी हम कुछ देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे उस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि इसमें ज्ञात क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ज्ञात करना है। तो ये मान मुझे निकालना है, तो इसके बराबर हम कर देते हैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, ठीक है।
इसको किससे शो करते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ई से शो करते हैं, ठीक है, कैपिटल। तो इसके बराबर क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये मान नहीं दिया हुआ है। और फिर उसके बाद यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉनिक आवेश, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो तीन दिया हुआ है। इलेक्ट्रॉन की संख्या को स्मॉल एन से शो करते हैं, इसका मान दिया हुआ है थ्री। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे लिखेंगे साइड में हल। जो तरीका हम आपको बता रहे हैं इस तरीके से अगर आप numerical solve करेंगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में आपका एक भी नंबर भी आपके numerical में नहीं कटेंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको numerical बिल्कुल लगाने नहीं आता तो यहाँ पे हम आपको ऐसी tric बताएंगे जिससे कि आपको बिल्कुल आसान तरीके से आप सभी प्रकार के numerical को solve कर सकते हैं मात्र कम समय में। तो यहाँ पे अब देखिए इसको solve करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो मान दिया हुआ है यानी कि द्रव्यमान दिया हुआ है, ठीक है, द्रव्यमान को हमने एम से शो किया, तो ये दिया हुआ है मिलीग्राम, तो इसको हम क्या करेंगे कि ग्राम में चेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये tric क्या होता है कि अगर हम यहाँ पे दशमलव लगा हुआ है, ठीक है, अगर कर दीजिए कि जब भी आप लोग इसमें tric इस याद रखिए कि जब भी दशमलव को पीछे करते हैं तो वो पावर में माइनस के रूप में बढ़ता रहता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने इसको एक दो तीन, ठीक है, यहाँ पे हमने दशमलव लगाया तो ये क्या हो जाएगा, एक गुणते दस के पावर माइनस तीन, क्योंकि एक दो तीन प्लेस पे हमने पीछे किया तो ये दस के पावर माइनस तीन हो गया, और यहाँ पे मिलीग्राम, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको कुछ बताने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे देखिए जो मिलीग्राम होता है, मिलीग्राम जो है मिली, ठीक है, पहले मिली को देखते हैं तो मिली मीन्स होते हैं दस के पावर माइनस तीन, कितने होते हैं, दस के पावर माइनस तीन। जब जहाँ भी आपको मिलीग्राम दिया हुआ है वहाँ पे दस के पावर माइनस तीन कीजिए, ठीक है। तो इसका मान होता है दस के पावर माइनस तीन। अब इसमें हम देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे ये मान हमारा आया था एक गुणते दस के पावर माइनस तीन, तो ठीक है, और यहाँ पे इस मिली को हमने चेंज किया दस के पावर तीन में, तो ये हो जाएगा एक गुणते दस के पावर माइनस तीन, ठीक है, और यहाँ पे इंटू दस के पावर माइनस तीन ग्राम। इतना मुझे क्यों करना पड़ रहा है आप सभी को पता है, क्योंकि जो द्रव्यमान होता है, ठीक है, ये मान जो दिया हुआ है वो द्रव्यमान का मान दिया हुआ है, तो द्रव्यमान का जो मात्रक होता है, यूनिट होता है, वो किलोग्राम होता है। तो इसलिए जो यहाँ पे द्रव्यमान का मान दिया हुआ है, इस यहाँ पे दिया हुआ है मिलीग्राम, तो इसको हम किग्रा में यानी किलोग्राम में चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको चेंज करके ही लिखना होगा, तो यहाँ पे हम वही कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा एक गुणित दस के पावर माइनस तीन इंटू दस के पावर माइनस तीन ग्राम।
अब देखिए यहाँ पे क्या है कि दोनों का जो यहाँ पे चिन्ह वो समान है, ठीक है, दस के पावर माइनस तीन यानी कि माइनस इसमें भी है माइनस इसमें, तो ये क्या हो जाएंगे आपस में ऐड हो जाएंगे। तो ऐड होकर ये हो जाएगा एक गुणित दस के पावर माइनस छः ग्राम हो जाएगा ना, हाँ तो हो जाएगा क्योंकि ये दोनों ऐड हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये हो गया एक गुणित दस के पावर माइनस छः ग्राम। अब इस ग्राम को भी हमें क्या करना है कि केजी में चेंज करना है, किग्रा में, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको केजी में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, नीचे यानी कि एक हज़ार से इन संख्याओं में हम भाग दे देंगे, तो ये क्या हो जाएगा केजी में चेंज हो जाएगा। तो इसमें जब हम भाग दे देंगे यानी कि दस एक हज़ार को हम क्या लिख सकते हैं, एक हज़ार को हम दस के पावर तीन लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जब दस के पावर तीन ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा दस के पावर माइनस तीन, ठीक है। तो जब यहाँ पे दस के पावर माइनस छः है और यहाँ पे दस के पावर माइनस तीन है, यानी कि इसको इस तरीके से आपको लिखकर हम बता दे रहे हैं, दस के पावर माइनस छः इंटू यहाँ पे दस के पावर माइनस तीन, तो ये दोनों भी तो ऐड हो जाएंगे, दोनों के जो चिन्ह है वो समान है। तो यहाँ पे छः और तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं स्मॉल एम बराबर दस के पावर माइनस नौ। अब आप लोग एक लिखिए या ना लिखिए इसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया, आप लोग यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं एक गुणित दस के पावर नौ। तो यहाँ पे हमने एम बराबर क्या लिखा, दस के पावर माइनस नौ के जी, यानी इसको हमने क्या कर दिया, किग्रा में चेंज कर दिया। अब देखिए ये प्रोसेस तो था, इसको एम को यानी कि जो मान मिलीग्राम में दिया था उसको हमने किग्रा में चेंज किया। अब देखिए अब numerical को solve करने में काफ़ी आसानी होगी। तो अब हम solve करते हैं numerical. तो अब यहाँ पे देखिए हमें ज्ञात करना है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो जब भी हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ज्ञात करेंगे तो हमें आवेश क्यू की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो हम पहले क्यू आवेश को मान जो है आवेश का उसका निकाल लेंगे, तब इसके प्लेस पे यानी कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वाले फार्मूले में रखकर इसको solve करेंगे। तो सबसे पहले हमें ज्ञात करना होगा आवेश चार्ज को, ठीक है। तो यहाँ पे फार्मूला आप लोग को पता होगा कि Q बराबर जो होता है वो एन ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बताया कि जो एन का मान यानी कि इलेक्ट्रॉन की संख्या जो दिया हुआ है वो एन बराबर थ्री यानी कि तीन दे दिया है, ठीक है। तो इसको हम रख देते हैं और ई का मान आप सभी को पता होगा कि वो होता है एक दशमलव छः इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। तो यहाँ पे ई के प्लेस पे तो आप लोग आसानी से रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम रख देते हैं जो मान दिया हुआ है यानी इलेक्ट्रॉन की वो थ्री हमने यहाँ पे जैसा कि आपके numerical में दिया था, ठीक है। जैसे यहाँ पे थ्री इलेक्ट्रॉन दिए हुए तो इसको हम आसानी से रख देते हैं तीन, और यहाँ पे ई का मान जो हमने यहाँ पे बताया उसको रख देते हैं एक दशमलव छः इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कुलाम।
अब देखिए सोलह का यानी कि एक दशमलव छः का जब थ्री में पढ़ेंगे पहाड़ा, ठीक है, जब इंटू करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इस तरीके से आप दोनों को मिलाकर पढ़िए, आसानी होगा आपके लिए कि सोलह के सोलह सोलह बत्तीस सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है, सोलह तिया क्या होता है अड़तालीस, तो क्यू बराबर यहाँ पे अड़तालीस लिख दीजिए। और यहाँ पे देखिए छः के एक पॉइंट पे क्या है दशमलव लगा है, तो यहाँ पे एक अंक पे आप दशमलव लगा दीजिए और बाकी यहाँ पे दस के पावर उन्नीस उसी तरह ही रहेगा, ठीक है। तो ये मान जो है वो निकल गया आवेश का, चार्ज का मान यहाँ पे क्या हो गया, डिफाइन हो गया, ठीक है, निकल गया। अब देखिए अब जब आवेश का मान निकल गया तो अब हम फार्मूले पर रखते हैं किसके, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वैद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता ई बराबर एफ बाई क्यू, ठीक है, क्या होता है ई बराबर एफ बाई क्यू, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यह फार्मूला है। तो यहाँ पे देखिए किसका फार्मूला है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। ई बराबर होता है एफ बाई क्यू। तो यहाँ पे आप ये सवाल उठता है कि यहाँ पे हमारे मान में एफ का मान कहीं भी नहीं निकला है, कहीं भी दिया भी नहीं है, ठीक है। तो नो टेंशन, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एफ बराबर जो होता है वो एम इंटू जी, ठीक है। एफ बराबर क्या होता है, एम में होता है त्वरण, यहाँ पे जी भी क्या है, त्वरण है, ठीक है, गुरुत्वीय त्वरण। तो यहाँ पे एफ बराबर एम जी। तो यहाँ पे आप लोग जान रहे कि हमारे जो मान है उसमें एम का मान, द्रव्यमान का मान तो दिया है, और जो जी का मान होता है वहाँ पे नौ दशमलव आठ, जो आप पिछली कक्षाओं से ही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, नौ दशमलव आठ होता है। तो अगर आपको दो मान पता है तो आप लोग एफ निकाल सकते हैं आसानी से। तो एफ बराबर हम मान यहाँ पे रख देते हैं, जो हमारा एम का मान डिफाइन हुआ है यहाँ पे वो कितना हुआ है, दस के पावर माइनस नौ के जी, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे रख देते हैं दस के पावर माइनस नौ, और यहाँ पे जो जी का मान हमने बताया वो कितना रहेगा, नौ दशमलव आठ, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया, और डिवाइड में एफ का मान तो ये था, फिर उसके बाद क्यू यानी कि क्यू का मान, अब इसमें एफ का मान जो है उसको एफ के प्लेस पर रख देते हैं। अब यहाँ पे ई बराबर एफ बाई क्यू के फार्मूले में इसको रख देते हैं, ठीक है। तो ई बराबर क्या हो जाएगा, एफ का मान दस के पावर माइनस नौ इंटू नौ दशमलव आठ, अब इसको solve करके भी रख सकते थे हम। फिर उसके बाद क्यू का जो मान है वो हमने अभी निकाला है वो चार दशमलव आठ इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कूलाम दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्यू के प्लेस पर इस फार्मूले में रख देते हैं, तो ये हो जाएगा चार दशमलव आठ इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कूलाम।
तो यहाँ पे देखिए अब इसको हम solve करेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग कि एक अंक पे ऊपर दशमलव लगा है, एक अंक पे नीचे लगा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, दस का गुणा कर देंगे ऊपर नीचे, ठीक है। तो दशमलव अपने आप हट जाएंगे, ठीक है। तो ई बराबर क्या हो जाएगा, अंठानवे इंटू टेन के पावर यहाँ पे माइनस नौ डिवाइड में यहाँ पे इसका भी दशमलव हट गया, ये हो जाएगा अड़तालीस इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसका हम इसमें भाग दे देंगे अड़तालीस का अंठानवे में, तो अब इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जब अड़तालीस का भाग जो है वो अंठानवे में दो बार जाएगा, कितने बार जाएगा, दो बार। जैसे यहाँ पे आप लोग देकर भी दे सकते हैं, ठीक है, अड़तालीस और यहाँ पे भागे अंठानवे, तो इसका क्या जाएगा, दो बार जाएगा, अड़तालीस का अंठानवे में दो बार जाएगा, तो यहाँ पे ये हो जाएगा छियानवे, कितना हो जाएगा, छियानवे। और फिर उसके बाद इसमें से माइनस कर देंगे हम, दो आ जाएगा, इसके बाद कुछ नहीं, यहाँ पे दशमलव, यहाँ पे एक जीरो बढ़ेगा। अब देख रहे हो आप लोग अड़तालीस में अड़तालीस का जो भाग है वो बीस में नहीं जाएगा, तो दशमलव के बाद यहाँ पे आप लोग एक शून्य लगाइए और यहाँ पे एक शून्य उतार दीजिए। अब ये हो गया दो सौ, दो सौ में अड़तालीस जो है अड़तालीस का भाग दो सौ में आसानी से जा सकता है, चार बार में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक सौ छियानवे। अब उसके बाद पॉइंट में आता रहेगा, यहाँ पे हमारा आ गया दो दशमलव जीरो चार। और फिर उसके बाद देखिए ये जो दस के पावर माइनस उन्नीस है ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा दस के पावर प्लस का उन्नीस, ठीक है। तो जब प्लस का उन्नीस है इसमें से क्या हो जाएगा, माइनस का नौ घट जाएगा तो कितना आ जाएगा, प्लस का दस आएगा। तो यहाँ पे दस के पावर दस। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो F है यानी F का मान यहाँ पे हमने रख कर निकाला है, तो F का जो मात्रक यूनिट होता है वो क्या होता है, न्यूटन होता है। और यहाँ पे ये जो कूलाम है, अब इसको कूलाम को अब लिख दीजिए, तो ये निकल कर आ गया विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, इसकी यूनिट। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट numerical वह है एक दशमलव जीरो माइक्रो कूलाम के दो बराबर एवं विपरीत प्रकार के आवेश दो दशमलव जीरो मिमी दूर रखे हैं, इसका विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण ज्ञात कीजिए, यानी इसका विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को क्या करना है, ज्ञात करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको प्रश्नानुसार दिया है, इस तरीके से numerical solve करने के लिए ये सही तरीका होता है सबसे, ठीक है। तो आपको इस तरीके से लिख देना है, फिर उसके बाद जो भी मान दिया है उसको चिन्ह सहित लिख लीजिए। तो यहाँ पे दिया हुआ है पहला जो मान है वो एक दशमलव जीरो माइक्रो कूलाम दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि ये आवेश का मान दिया हुआ है। कूलाम किसका यूनिट होता है, आवेश का होता है। तो यहाँ पे आप लोग जान सकते हैं, ऐसे इसकी पहचान कर सकते हैं कि ये जो मान दिया हुआ है वो ये आवेश का दिया हुआ है। तो वो कितना दिया हुआ है, एक दशमलव जीरो माइक्रोकुलाम, ठीक है, इतना दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम चेंज कर लेते हैं और फिर उसके बाद बाकी मानों को रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है माइक्रोकुलाम, तो यहाँ पे एक माइक्रो यानी कि एक माइक्रो बराबर जो होता है वो दस के पावर माइनस छः होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक माइक्रो कुलाम बराबर दस के पावर माइनस छः कुलाम हो गया। तो इसको आप लोग लिख सकते हैं यहाँ पे क्यू बराबर एक दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस छः कुलाम, ठीक है। इस मान को हमने क्या कर दिया, इस मान को माइक्रो से चेंज कर दिया, ठीक है। तो ये इतना आ गया। फिर उसके बाद और भी कुछ दे रखा है, तो यहाँ पे दिया हुआ है बराबर बराबर एवं विपरीत प्रकार के आवेश दो दशमलव जीरो मिलीमीटर, यहाँ पे मिमी मीन्स क्या हो गया, मिलीमीटर दूर रखे हैं, यानी कि ये जो मान दिया हुआ है ये एल का दूरी का मान दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे एल बराबर स्मॉल दो दशमलव जीरो मीमी। अब देखिए इस मीमी को भी हम मीटर में चेंज करेंगे, ठीक है। तो एक मिली बराबर जो होता है वो हमने आपको यहाँ पे दस के पावर माइनस तीन बताया, ठीक है। तो यहाँ पे होता है एक मिली बराबर दस के पावर माइनस तीन, तो ये कितना हो जाएगा, एल बराबर हो जाएगा दो दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस थ्री मीटर। मीमी को हमने क्या कर दिया, मीटर में चेंज कर दिया। अब यहाँ पे देखिए दो मान जो है वो दिया हुआ है आपके numericals में। फिर उसके बाद अब यहाँ पे हम देखेंगे कि इसमें निकालना क्या है, तो वो क्या निकालना है यहाँ पे कि यहाँ पे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को निकालना है। तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को जो शो करते हैं वो रो से शो करते हैं, ठीक है, रो कुछ इस टाइप का होता है, तो रो से शो कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हम फार्मूला जो होता है यानी कि रो बराबर क्या, क्वेश्चन मार्क, ठीक है, क्योंकि रो का मान मुझे निकालना है। तो यहाँ पे देखिए जो Physics में रो बराबर जो फार्मूला होता है यानी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, रो बराबर होते हैं क्यू इंटू टू एल, क्या होता है, क्यू इंटू टू एल। तो ये देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इस तरीके से अगर चिन्ह सहित हमने मान को रखा तो आप लोग यहाँ से आसानी से जो फार्मूला इसमें फिट होगा उसको यहाँ से निकाल सकते हैं, क्योंकि रो का मान यहाँ पे क्वेश्चन मार्क कर दिया, बाकी एल और क्यू यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप लोग अपने माइंड में ये डिफाइन करेंगे कि ऐसा कौन सा फार्मूला है जिसमें रो और क्यू आवेश और एल दूरी दिया हो, ठीक है। तो यही फार्मूला है। तो अब इस पे आप जो भी मान दिया उसको रख कर आसानी से solve कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप solve कर सकते हैं हम। तो तो यहाँ पे देखिए हल, इस फार्मूले पर हम सभी मानों को रख देते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो आवेश का मान है वो यहाँ पे हमने एक दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस छः कुलाम, ठीक है, उसको रख देते हैं। तो यहाँ पे रो बराबर हो जाएगा एक दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस छः कुलाम, और फिर उसके बाद यहाँ पे इंटू दो दिया हुआ है तो इसको भी आप यहाँ पे लिख लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे यल का मान हमने क्या डिफाइन किया है यहाँ पे दो दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस थ्री मीटर, तो इसको भी हम रख देते हैं दो दशमलव जीरो इंटू टेन के पावर माइनस थ्री मीटर, ठीक है। यहाँ पे अब इसको क्या कर, आसानी से अब इसमें मल्टीप्लाई गुणा कर दीजिए और अपने आप आंसर आ जाएगा। तो रो बराबर क्या हो जाएगा, इस दो का इसमें इंटू करेंगे तो फोर हो जाएगा, फोर का वन में करेंगे तो फोर ही आएगा, तो फोर और इंटू यहाँ पे दस के पावर देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि दोनों का जो चिन्ह है वो समान है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, यानी कि छः और तीन यहाँ पे कितने हो गए, दस के पावर माइनस नौ और यहाँ पे कुलाम मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे कुलाम और मीटर इसकी यूनिट भी हो गई। तो ये हो गए रो बराबर फोर इंटू टेन के power minus nine coulomb metre, ठीक है, ये हो गए आंसर। तो इसी तरह से numerical आपको solve करने हैं। ये जो solve करने की जो है वो बिल्कुल असली तरीका है, यानी इस तरीके से अगर आप अपने बोर्ड एग्जाम में numerical solve करते हैं कि पूरे आपको नंबर मिलेंगे और इसी tric से आप लोग आसानी से solve कर सकते हैं।
वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे द्वारा भेजी गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट करना ना भूलें। Thank you, all the very best, bye bye.